इस वीडियो के साथ मैं हूं मुहमस अफदे डोगर तो वीवर्ज आरिकाल जो हम टॉपक कवर कर रहे हैं वह अजी मल्टिपल एफल्स तो मल्टिपल एफल्स के अंदर काफ़े दो ते प्रोग्रम आपने ने की हैं एक प्रोग्रम और बड़ा अट्रस्टर्स है जो आपके कि यह मैंने मनासा समझा कि लाजमी करवा दिया जाए जैसे कुछ लोगों की सेलरी जो है ना उसको हम कल्कुलेट वगरा करते रहते हैं कि अगर इसकी सेलरी इतनी होगी तो इतना इसको टेक्स पड़ेगा तो एक सेलर्यू है जो मुझे अच्छा लगा था मैंने का आपके अपरशी की सेलरी 80,000 से ज्यादा हो इड़ेट 15% आफ दा आफ यूर सेलरी तो पंदराः पर्सेंट उसकी सेलरी में से कार लिया जाएगा इफ दा सैलरी इस 60,000 आफ और मोर बट लेज दन 80,000 इड़ेट 12% इन यूर सैलरी यानि का अगर उसकी साथषा से ज्यादा हो अगर उसकी सेलरी 40,000 से काम हो तो उसकी सेलरी में से 10 परसेंट जो है न वो डिदक्शन हो जाएगी अगर उसकी सेलरी 40,000 से काम होगी तो पचीस और उसकी सेलरी में से हम कार लेंगे तो यह प्रोग्राम मैंने पहले से लिखा हुआ था कि टाइम बच जाए आपका तो यह देखे मैंने दो तीन वेरियाबल लिए फ्लोट के नाम से नेट पे डिड़क्ट उसको इनिशलाइज द है तर उसके बाद रिखे लिजारी का वेरियाबल के अंदर मैं एंटर यवर सेरी मैंने यानिक के अनुग मैंशने डिस्प्लेई कर एक है एंटर यवर चैलरी और स realm कार लिखे आए तो जब चैन करा लिखा तो आपके कंडिशन लग जाएगी कि अगर आपकि सैलरी ऐसी salary दे दिया 62,000 तो 60 condition बन जाएगी 62,000 is greater than 80 तो condition जो है ना वो क्या हो जाएगी आपकी false हो जाएगी तो आपकी condition यहाँ पर आ जाएगी 62,000 is greater than या और equal to 60,000 तो यह हमारी condition true होगी जैसे हमारी condition यह true होगी तो salary का 12% निकाल के उसको deduct वाले variable में store कर देंगे और बाद में salary में से उस variable की value को minus करके आपकी net payment जो है ना वो समझ ले calculate हो जाएगी बट अगर आप उसको value जो है ना वो दे देते हैं जी let's suppose 45,000 तो यहाँ पर हमारी जो है ना यह वाली condition जो है ना यह भी false हो जाएगी यह condition false होने के बाद यहाँ पर हम चेक कराएंगे तो यह condition यह हमारी क्या हो जाएगी false हो जाएगी तो हम next वाज़िए ना condition पर समझ लेए flow कर जाएगे तो 65,000 sorry 45,000 is greater than 40,000 तो यह condition हमारी true हो जाएगी तो क्या हो जाएगा salary हमारी 45,000 है 45,000 का 10% निकालके deduct के variable में store हो जाएगा और उसको salary में से minus कर देंगे तो आपकी net pay जो है ना वो calculate हो जाएगी but अगर आपकी salary जो है ना वो 40,000 से कम है तो हम क्या करेंगे salary में से 25,000 जो है ना वो deduct करेंगे और वो net pay में आ जाएगा तो आपकी deduction है ना वो कतनी बन जाएगी 2500 है इसको अगर आप उपर लिखके इसको ऐसे भी जो है ना वो करा सकते हैं यानि कि deduction आपकी कतनी आजएगी 2500 और 2500 को उस deduction को आप salary में से minus कर लेंगे तो आपकी क्या जाएगी net pay आजएगी अगर कोई भी इसमें से नहीं बनता तो आपकी जो salary है ना वो क्या बन जाएगी आपकी net pay जो है ना वो consider होगी और end पे हमने क्या किया net pay को भी शो करा दिया और deduction को भी शो करा दिया तो इसको run करते हैं जैसे मैंने यहां पे दे दिया है जी 87,000 अब 80,000 7,000 जो एना वो 80,000 से बड़ा है ज्यादा है तो आपकी net pay जो एना वो बन जाएगी 73,950 और इसमें से deduction amount जाना वो कितनी बन जाएगी 13,050 अब 13,050 को जब 87,000 से माइनस करेंगे तो यह आपकी जो एना amount जाना वो निकलाएगी अब उसके बाद कुछ और amount देते हैं जैसे मैंने इसको दे दी है जी 75,000 है अब 75,000 नेट पे आपकी कितनी बनेगी 66,000 पे आप और उस में से जब 12% माइनस करेंगे तो वो समझे ले निकालेंगे तो वो बनेगा आपका 9,000 पे जब 9,000 को 75,000 में से माइनस करेंगे तो 65,000 66,000 जो एना आपकी net salary जो एना वो निकलाएगी उसके बाद मैं इसको salary द deduction हो जाएगी तो यह देखें 49,500 आपकी net pay बन जाएगी और 10% के लिहाज से आपका 55,500 जो एना 5,500 जो एना आपकी deduction इसमें से पेमेंट महों उटा जाएगी उसके बाद अगर मैं salary जो एना उसको देता हूं 35,000 35,000 ना 80,000 से ज्यादा है ना 60,000 से ज्यादा है ना 40,000 से ज् है तो इसमें से 25,000 जो एना वो deduct amount बन जाएगी अब 35,000 में से अगर 25,000 को माइनस करेंगे तो आपकी amount बन जाएगी 32,500 जो एना आपकी समझने के net pay जो एना वो salary आपकी निकल लाएगी तो यह तो था था वीवर्ज अगर आपने salaries वगएरा को अगर आपने calculate करवाना हो तो तो इसका त्रीका कार क्या होता है तो इसको यानि के multiple files के through आप इसको कैसे calculate करा सकते है multiple files में यह होता है कि आपको जहां भी आपको condition कोई true मिलेगी तो वो वाला block जो एना आपका execute हो जाएगा और बाकी block जो एना सारे skip हो जाएगी तो आज का lecture को यहीं पर end करते हैं अमीर है कि आपको समझ आगी होगी अगर फिर भी को question जहन में raise हो रहा हो तो वीवर्स इसको कमिट्स में डाल दें तो आपको इसका answer दिया जाएगा तो मेरे चैनल को प्रापर subscribe करते रहें ताके मेरी हर आने वाली वीडियो के अपडेट आपको मिलती रहे ओके बाई